देश में किसानों की स्थिती चिंता जनक आकरते और आप देख रहे हैं M&T News Network ऐसे तो सरकारे किसानों से जुड़ी कई वादे करती है लेकिन जमीनी स्थर पर देखें तो देश में किसानों की स्थिती दैनिया नजर आती है किसानों की स्थिती क्या है और वे किन हालातों का सामना करते हैं ये गोदी मीडिया नहीं बताएगी याद कीजिए किसान आंदोलन का वस्सम है जब देश भर के किसानों ने तानशाही सरकार द्वारा लाए गए क्रिशी कानूनों के खिलाफ आंदोलन किया था तब कुछ सत्ता के चाटुकार किसानों को बदनाम करने में लगे थे किसानों को देश द्रोही आतंकवादी और नजाने क्या क्या कहा गया जबकि सैकडों किसान अपने हक की लड़ाई लड़ रहे थे इस देश में किसानों की स्थिती क्या है और वे किन हालातों से गुजरते हैं आईए NCRV के आंकडों से जानते हैं पिछले साल 4 दिसंबर को National Crime Records Bureau दोरा जारी किये गए आंकडों के अनुसार भारत में किसानों के आत्महत्या के मामलों में वृद्धी हुई है आंकडे देखें तो साल 2021 में 10,281 किसानों ने आत्महत्या की थी जबकि 3.7 फीस दी वृद्धी के साथ या आंकडा साल 2022 में 11,290 हो गया यानि कि 2022 में औसतन प्रती महीने 376 और प्रती दिन 30 किसानों ने आत्महत्या की है वही नाशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो की एक अन्य रिपोर्ट ये भी बताती है कि भारत में रोजाना 154 किसान या मजदूर आत्महत्या कर रहे हैं अगर आत्महत्या के इस संक्या को डेड़ सो ही मान ले तो हर साल इस देश में 54,750 किसान और मजदूर आत्महत्या करते हैं जो बेहदी चंता जनक है महरास्ट्र में किसानों के आत्महत्या के आंकड़े और अधिक चौकाने वाले हैं आंकडों के मताبक महराष्टरू में हर महीने 209 केसान आत्महत्या कर रहे हैं यہ हम नहीं बलकि चुनाव से ठीक पहले राज्य सरकार ने विधानत सभा में बताया है आंकडों के मताव के एक जनवरी 2014 से 31 मई 2014 के बीच महराश रूमें 1046 कसानों ने आत्महत्या की है यानि हर दिन औस तन 7 कसानों ने आत्महत्या की है जगरती के इस मोहीम में आप हमारा साथ और सही योग दे जानकारी में तो पुन लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेर करें साथ ही हमारी अगले वीडियो सबसे पहले देखने के लिए चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें धन्यवाद जै भीम जै मोल नमासी जै समवधान जै भारत MNT News नेटबर को सब्सक्राइब करें लाइक को रूफ फॉलो करना ना भूले साथी बेल आइकन दबा कर जन्जागरूती की मुहिम में जुड़े रहे